10 अगस्त 2023 को यूट्यूब पे मैंने पहला वीडियो अपलोड किया था। आज फरवरी 2024 में छः महीना पूरा होने से पहले हमारी 10,000 की यूट्यूब फैमिली कंप्लीट हो गई है। उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक भी किया। मैं सोच रहा हूँ छोटा सा गिव अवे किया जाए। अगले वीडियो में करते हैं गिव अवे। क्या करना है वो आप लोग कमेंट में सजेस्ट कर देना एक बार मुझे। अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं गर्म पानी के साथ। और सुबह के छः बजने वाले हैं। आजकल मॉडर्न हिस्ट्री चल रहा है बाई स्पेक्ट्रम। कोचिंग नोट्स बनाए थे लेकिन धूल पड़ रही है ऊपर रखे रखे, फालतू की चीज़ें उसमें थी। थोड़ा इसमें पोर्शन मैंने कल पढ़ा था, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने लिखे हैं इसमें, उसी के अकॉर्डिंग पढ़ रहा हूँ। कोशिश करते हैं दो चैप्टर आज कंप्लीट करने का पूरे दिन में। हिस्ट्री का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है मॉडर्न हिस्ट्री। प्रीलिम्स में ancient, medieval, art and culture से जितना क्वेश्चन आएगा उतना तो अकेले मॉडर्न से आ जाएगा। और सेम मेंस में भी वही है, वर्ल्ड हिस्ट्री, पोस्ट इंडिपेंडेंस और मॉडर्न, इसके क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं, इसलिए मॉडर्न सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने छः बजे से लेके साढ़े सात बजे तक पहला सेशन मैंने कंप्लीट कर लिया है और अब जिम के लिए रेडी हो लेते हैं। हमारा प्री वर्कआउट है एज़ यूजुअल केला, ब्लैक कॉफ़ी और दो ब्राउन ब्रेड। अब इसे जल्दी से खा लेते हैं और निकलते हैं जिम। आठ बजे से लेकर नौ बजे तक एक घंटे एक्सरसाइज करेंगे, उसके बाद फिर वापस आएंगे। तो नौ बजे तक जिम कंप्लीट हो गया था। अब रूम पे चलते टाइम नाश्ता बनाने के लिए सामान ले लेते हैं। दही आज मैंने सोचा कुछ अलग ही बनाते हैं। दो अनार छिले थे वो मैंने डाल दिया और चने फ्राई करे थे, दो ब्रेड है उस पर पीनट्स बटर लगा दिया। नाश्ता भी कर लेते हैं, साथ ही साथ थोड़ी सी न्यूज़ देख लेते हैं आज करंट में क्या है। और उसके बाद साढ़े दस बजे तक मैं नहा भी लिया था और यही मैंने गलती किया था, दही खाने के बाद नहा भी लिया, सुबह केला खाया था और आज जुकाम हो गया है, नाक वाटरफॉल बन गई है। कोई बात नहीं, दो तीन दिन में ठीक हो जाएगा। और अब लाइब्रेरी जाने के लिए रेडी हो लेते हैं। छत पे गया था ऊपर तो देखा आज बादल लगे हुए हैं, धूप होने के चांसेस बहुत कम है। तो अब लाइब्रेरी निकलते हैं, पौने ग्यारह बज गया है। ग्यारह बजे से हम अपना सेशन शुरू करेंगे। मॉर्निंग शिफ्ट में आने वाले स्टूडेंट सब आ गए हैं और अपनी पढ़ाई सब शुरू कर दिए हैं। तो हम भी अपने बुक्स, पी वाई क्यू और पेन निकाल लेते हैं और अपना ग्यारह बजे से सेशन शुरू करते हैं। तो सुबह वाले सेशन में तो हमने कंप्लीट कर लिया था advent of Europeans, British power, Portuguese, Dutch, English, French. और ये वाले सेशन में हम कंप्लीट करेंगे ग्यारह से लेकर डेढ़ दो बजे तक जब भी होगा। India on the eve of British conquest, ये चैप्टर फोर है।
और इसमें छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जैसे कि डिक्लाइन ऑफ मुग़ल है, राइज ऑफ रीजनल किंगडम है जिसमें हैदराबाद, अवध, बंगाल। और पीवाईक्यू के लिए आप लोग पूछ रहे थे कौन सी बुक फॉलो करते हो, तो मैं अभी पढ़ रहा हूँ Oswaal books 29 years UPSC civil services examination prelims का, जिसमें जीएस पेपर वन के उन्नीस सौ पंचानवे से 2023 तक के क्वेश्चन दिए गए हैं और सी सैट के 2011 से 2023 तक के topic wise solve question paper हैं। और इसमें सब्जेक्ट्स के बारे में बात करें तो जीएस पेपर वन के सारे सब्जेक्ट हैं जैसे history, science, technology, geography, environment, ecology, polity, economy, current affair. और सबसे अच्छी बात इसमें मुझे ये लगी कि इसमें सभी सब्जेक्ट को सब टॉपिक में भी डिवाइड किया गया। फॉर एग्जांपल अभी मैं मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहा हूँ तो इसमें 1600 से सत्रह सौ सत्तावन के बीच में जितने क्वेश्चन बने हैं पास्ट ईयर में वो दिया गया है। नेक्स्ट है सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ सत्तावन के बीच में जितने क्वेश्चन बने हैं, तो इस तरह से सभी सब्जेक्ट को सब टॉपिक में डिवाइड किया गया है। अगर आप भी ये बुक परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से परचेज़ कर लेना। तो दो बजे तक हमारा ये सेशन भी हो गया था कंप्लीट। थोड़ी थोड़ी भूख लगने लगी थी। अब चलते हैं मार्केट लंच करने के लिए। लंच करके वापस फिर आ जाएंगे लाइब्रेरी। आज मेरे मेस में लौकी की सब्ज़ी बनी थी तो इसलिए मैं दूसरे जगह चला गया था। यहाँ पे बना था छोला, आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी, रोटी, चावल। और जुकाम की वजह से मुझे नमक कम लग रहा था, इसलिए मैंने नमक थोड़ा सा ऐड किया और अचार भी ऐड किया। जुकाम में चटपटा खाने का मन करता है, जबकि वो भैया बोल रहे थे कि नमक मसाला सब कुछ सही है, बस आपको लग रहा है। मैंने कहा कोई बात नहीं, जुकाम मुझे हो गया है। तो लंच करने के बाद वापस मैं चल दिया लाइब्रेरी को और रास्ते में ले लिया दो तीन च्युइंगम, क्योंकि जुकाम की वजह से अब आलस सा लग रहा था, लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि मुझे जुकाम की वजह से हो रहा है, इसलिए चिंगम चबाता रहूँगा तो फिर नींद नहीं आएगी। और इस सेशन में पढ़ाई भी थोड़ी स्लो हो गई थी और ढाई बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक मैंने ज़्यादा कुछ पढ़ नहीं पाया था। थोड़े ही टॉपिक पढ़े थे, expansion of British power in India, उसमें battle of Plassey, battle of Buxar और ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, तीन ही टॉपिक पढ़ा था। इस इतने में ही तीन घंटे कंप्लीट हो गए थे। रूम के पास में लाइब्रेरी रहने का एक फ़ायदा तो होता है कि थोड़ा सा भी ज़रूरत हो तो पाँच मिनट में रूम पे पहुंच जाओ और अपना काम करके वापस आ जाओ लाइब्रेरी में। तो अभी साढ़े पाँच बज गए थे, ठंड भी बढ़ने लगी थी, इसलिए मैं आ गया रूम पे वापस। जैकेट पहन लेता हूँ और टोपी भी पहन लेता हूँ। और एक छोटा पैकेट दूध ले आया था, बोर्नवीटा का छोटा पैकेट बचा हुआ था, तो इसे मिक्स करके पी लेते हैं ताकि थोड़ी सी एनर्जी भी आ जाए और माइंड भी फ्रेश हो जाए हमारा। तो अब चलते हैं वापस लाइब्रेरी। आधे घंटे में ही मैं वापस जा रहा हूँ, राइट छः बज रहे हैं। और अब हमारा लास्ट सेशन रहेगा छः बजे से लेकर नौ बजे तक तीन घंटे का, जिसमें दो घंटे मैं सब्जेक्ट ही पढ़ूंगा और एक घंटे पी वाई क्यू सॉल्व करूंगा। छः बजे से लेकर आठ बजे तक दो घंटे में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ पाया था, दो टॉपिक ही पढ़े थे। एंग्लो मैसूर वार में फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पढ़ा था और एंग्लो मराठा वार में फर्स्ट सेकंड थर्ड पढ़ा था। उसके बाद मैं पी वाई क्यू लगाना शुरू किया था। पी वाई क्यू मेरा ठीक ठाक लग रहा था, क्वेश्चन ईजिली लग जा रहे थे जो आज का पढ़ा हुआ था।
क्योंकि कंपैरिजन टू एंशियंट मिडवल और art and culture modern history थोड़ा सा इजी लगता है। अगर हम इसके क्रोनोलॉजी को अच्छे से समझ लें तो हमें फिर याद करने में मुश्किल नहीं होती है। वैसे तो आजकल मैं साढ़े नौ दस बजे तक लाइब्रेरी में रुक रहा हूँ। लास्ट सेशन हमारा न्यूज़ एनालिसिस का रहता है, वो भी मैं यहीं पे कंप्लीट करके तभी रूम पे जा रहा हूँ। लेकिन आज थोड़ा तबीयत डाउन होने की वजह से नौ बजे से ही मैं निकल रहा हूँ और रात में डिनर बाहर से ही ले चलूँगा। और इतनी टाइम फिर से थोड़ा स्पाइसी खाने का मन कर रहा था, इसलिए मैं ढाबा पे चला गया। वहाँ से मैंने पैक कराया रोटी, आलू पालक की सब्ज़ी। इस वाले ढाबे पे सबसे अच्छी सब्ज़ी यही बनती है, आलू पालक की सब्ज़ी। तो कभी-कभी मैं यहाँ से खा लेता हूँ, बहुत टेस्टी बनाते हैं भैया। तो रूम पे आते आते साढ़े नौ बज गया था और ये है आज का हमारा डिनर, तंदूरी रोटी और सब्जी है जिसमें आलू एक ही है, बाकी पूरा पालक भी भरा पड़ा है। तो दस बजे तक डिनर कंप्लीट कर लिया था। साढ़े दस बजे से अपना लास्ट सेशन न्यूज़ एनालिसिस का लगाया और अभी साढ़े ग्यारह बज गए हैं। हमारा ये सेशन भी हो गया कंप्लीट। ज़्यादा कुछ आज था नहीं न्यूज़ में, चार पाँच पॉइंट थे, वो भी कंप्लीट कर लिया। बस अभी आधे घंटा पौना घंटा रिवीजन करते हैं थोड़ा सा जो आज पढ़ा है पूरे दिन में, और कल के लिए टास्क लिखते हैं कल कौन कौन सा चैप्टर रहेगा हमारा। तो जुकाम भी तेज़ हो गया है और कल आई थिंक दवा लेना पड़ेगा अब। तो यही था आज का व्लॉग, आई होप आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। बाकी फिर मिलेंगे किसी और व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।
भी है जिसको एक सेक्रेटरी मैनेज करती है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको मेंशन करने उपयोगी हैं, साथ साथ आपके कैबिनेट सेक्रेटरी।